उन्होंने चार महिने बर्वाद कर दीये एक डेमोक्रेटिक गोर्मेंट जो चुनी हूई सरकार है उसके चार महिने इसी में बर्वाद हो गए हम तो फिर 40 हैं चालीस थे 40 हैं लेकिन उन्हों ने क्या इसमें पाया वो उनको आतम मंथन करना चाहिए और प्रदेश की जंता से मावी भागना चाहिए कोई खत्रा निये माचल प्रदेश सरकार को और सरकार पुरी तरह स्थेर है स्थाई है टिकाऊ है और विपक्ष से हमारा आग रहा है कि वो कंस्त्रक्टिव ऑपोजिशन करें रचनात्मक विपक्ष करें जो प्रदेश हित के इशूज है उनको उठाए और साजी शरेंटर छोड़ देए सब मंत्रियों की प्रफॉमेंस की बात करें तो आप अबल है आप नहीं का जो स्थेक्षित की यहां जो हार की जो समिक्षा चल सब्सक्राइब करेंडिंग कमेटी तू मेंबर्स हिमाचल आई हैं उनके साथ अभी चर्चा होनी है डिसकेशन होनी है और जो भी पहलू रहे लेकिन इतना जरूर है कि हमारी प्रियर्टी हिमाचल परदेश की सरकार को स्थिर करना था उस प्रियर्टी में हमने काम किया और आज हम उतने ही MLS पर पहुंच गए हैं जितने पर हम थे बाकी तो जो डिसकेशन होगी जो स्काउट कम होगा वो हम आपको बताएंगे दावे बहुत बड़े-बड़े किये गए थे चाहिए नेता पती बक्ष की बात करें अब यह जो मेंडेट आया फिर आप चानिस पर पहुंचे क्या संदेश है यह सर और भाजबा को क्या करें नहीं अब आप आप देखें कि अभी तीन तीन सीटों पर इलेक्शन हुआ है श्रीमती कमलेश ठाकूर जो हैं अल्मोस्ट दस अजार के आसपास के मार्जन से जीती हैं और वही मार्जन से हमारे हर्दी बाबा भी जीते हैं तो दोनों सीटें जो हैं एक बड़े रिस्पेक्टिवल और इंप्रेसिव मार्जन से हमने यह सीटें जीती हैं और यहां पे दो आधिकर का अस्ताय का प्लेशन नहीं बनता था वो तो उनको बताना चाहिए कि आखर वट वर दा कंपेलिंग सरकम्स्टांसिंस की उन्होंने अस्तीफा दिया लेकिन दो पे तो दो सीटों पे तो कॉंग्रेस के लोग आ गए तो उन्होंने क्या गें किया 42 महिने की मेलेशिप गवाई और एक हमीरपूर की सीट में हम नेरोली हा रहे हैं और सिर्फ साथ सोबोट और और चाहिए था अच्छी फाइट दी है तो कॉंगर्स पार्टी का जो विधान सबा को लेकर बहुत अच्छा प्रदर्शन दाहा है पहले छे एलेक्शन हुए थो उसमें हमन झालेशिप से लोगों ने कॉंग्रस पार्टी की जो सरकार की नित्या हैं कारे करम है उन्हें मोहर लगाई और हम हमारी सरकार को स्टेवल किया सारा ध्यान वहां पर केंज़ृत था अब सरकार ती जो और चनौतियां है फाली जो फानेंशल प्रंड है लोगों के ड्यूद है निखल लिकालने हैं अब हम उस पर केंदध करेंगे हम विपक्ष को एक वर फिर देराग्राक ना जाते हैं कि हमेशः संता कि लालसा रखना सही नहीं है हर समय सट्था जूणते रहना अगर आपको जनता बिपक्ष में बिच्थाया है और आप से उसकी कदर करें से आप ससथा कौशिश करें इससे बहतर है एक आपने एक्परिबेंट किया और अपरेशन लोटस पूरी तरह विफल हो गया धुस्त हो गया पूरी तरह उपरेशन लोटस हिमाजल परदेश में जिस ताकत से धुश्त हुआ है उसमें बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि इन लोगों को मंसन करना चाहिए जो इसमें बीजेपी को क्या खर उन्होंने ये क्यों प्लान किया क्या जल्दवाजी थी और ये तो बीजेपी का इंटर्नल मामला है कि वो देखें लेकिन एजे पॉलिटिकल पार्टी रूलिंग पार्टी हम भी पक्ष से यही कहते हैं कि आप कॉंसेंट्रेट करें अस्ट्रक्टिव ऑपोजिश अच्छन हुआ वाइए लेक्षन से पहले वो आये थे कुछ दौणाने के कोशिश हुए होगी लेकिन अच्छ तो प्रभावित नहीं हुए हमारे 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 हक में दो सीटे हमने जीतनी है वाकि तो जो चनौतिया आएंगे उनको फेंस करेंगे अजे कॉर्मेंट लेकिन बीजेपी ये सोचे कि अब पहले चालिस से उन्होंने तोड़ पोड़ की अब क्या करेंगे हम तो फिर उतने ही हैं हम तो इस इस पूरे एपिसोड में आप देखें कि छे लोगों की अमेलेशिप चली गई वो लोग किसके बहकावे में आये क्या साजिश्थी क्या शेडेंटर थे उन्होंने क्या खोया क्या पाया विए तो उनको मन्थन करना है नहीं देखो नेता प्रतिपक्ष हैं और बिदानसवा का मसला है मैं इसको वहां से पिंडाउन करना और वहां से निकाल के अपने कि उन्होंने 6 MLS के MLS शिपगवादी उन्होंने प्रदेश में 4 महीन अस्ठिक्टा का महल किया उन्होंने यो है साजिश्थ श्रेंटर रची और वो है सरकार बनाना चाहते थे सरकार नहीं मनी और उनका सारा उप्रेशन ऑंदे मुँ घर गया उप्रेशन लोटस बिफल हो एक रचनात्मक उपोजीशन करते हुए ओपोजीशन की भुमी का निभाएं विधान सभाके भीतर और बहार सुन्हें थे कुछ थे